Good morning students, welcome to our channel knowledge oriented. कैसे हैं आप सब? I hope सब हैप्पी और हेल्दी होंगे और हमारी वीडियो देख रहे होंगे। Thank you हमारे संज्ञा के वीडियो को इतना सपोर्ट करने के लिए, लाइक करने के लिए। और अभी तक आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जाके सब्सक्राइब करिए। और अगर आपको हमारी संज्ञा की वीडियो देखनी है तो मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, नहीं तो आप आई बटन को क्लिक करके वहां से भी उस वीडियो को चेक कर सकते हैं। मैं प्लीज़ आपसे यही बोलूँगी कि आपने जितना सपोर्ट हमें संज्ञा की वीडियो पे दिया है, आप उतना ही सपोर्ट हमें सर्वनाम पर भी दीजिए। तो आज हम हिंदी व्याकरण में एक नया टॉपिक सीखेंगे जो कि है सर्वनाम। अब सर्वनाम होता क्या है पहले ये जानते हैं। इसकी परिभाषा है, संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाने वाले शब्दों को सर्वनाम कहते हैं। अब सबसे पहले हम ये जानेंगे कि संज्ञा किसे कहते हैं। संज्ञा किसी वस्तु, व्यक्ति, स्थान, भाव के नाम को हम संज्ञा कहते हैं। जैसे कि मोहन, सोहन, दिल्ली, शेर, कुर्सी, ये सारे शब्द हम संज्ञा कहते हैं इनको। पर इन शब्दों के स्थान पर जिन शब्दों का हम प्रयोग करते हैं उनको हम सर्वनाम कहते हैं। जैसे कि उनके कुछ उदाहरण मैं आपको बताती हूँ। मैं, वह, आप, कोई, यह, हम, तुम, कौन, तू, तुम, वे, हमारे, कुछ, जो सो, ये सारे सर्वनाम के कुछ उदाहरण हैं। अब हम कुछ उदाहरण इन्हीं शब्दों में से देखते हैं, जैसे कि मुझे तुम्हारी घड़ी चाहिए, वह लड़का बहुत मेहनती है, यहाँ हमारे घर पर मेहमान आए हैं, हम सब मिलके इसी बाग में खेला करते हैं, मैं कल स्कूल जाऊंगी, मुझसे आज एक गलती हो गई। तो इसमें मैं, वह, हम, तुम, तू, ये सारे शब्द हम सर्वनाम कहते हैं इन सारे शब्दों को। अब हम इनका और उदाहरण देखते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैंने एक छोटा सा पैरा लिखा है, इसको सबसे पहले हम पढ़ेंगे और फिर इसमें हम अंडरलाइन करेंगे कि सर्वनाम क्या है। ठीक है, जैसे कि पहले मैं एक बार इसको रीड कर देती हूँ, फिर हम इसमें अंडरलाइन करके देखेंगे कि सर्वनाम क्या है। सुभाष एक विद्यार्थी है, वह हर रोज स्कूल जाता है। उसके पास एक सुंदर बस्ता है। उसे घूमना फिरना भी पसंद है। वह हमारे साथ खेला भी करता है तथा हमारी पढ़ाई में मदद भी करता है। अब सुभाष, हम जानते हैं कि ये संज्ञा है, ठीक है। अब हम सर्वनाम को अंडरलाइन करेंगे। ये तो संज्ञा है, हमने इसको संज्ञा इसीलिए कहा क्योंकि ये किसी व्यक्ति का नाम है, इसीलिए हमने इसे संज्ञा कहा, क्योंकि किसी वस्तु, व्यक्ति, स्थान, भाव के नाम को हम संज्ञा कहते हैं। अब एक विद्यार्थी है, वह, ये जो हम शब्द वह इस्तेमाल कर रहे हैं, ये किसके लिए कर रहे हैं? सुभाष के लिए कर रहे हैं। हम यहाँ पे सुभाष भी लिख सकते थे कि सुभाष हर रोज स्कूल जाता है, पर यह इस सेंटेंस की सुंदरता को खराब कर रहा है। अगर हम वह लिखेंगे सुभाष की जगह पे तो इस सेंटेंस की सुंदरता और बढ़ेगी, ठीक है। इसीलिए हमने यहाँ पे वह का प्रयोग किया है। वह क्या है? सर्वनाम है हमारा। संज्ञा के स्थान पे प्रयोग किए जाने वाले शब्दों को हम सर्वनाम कहते हैं। वह हर रोज स्कूल जाता है, वह सर्वनाम है। उसके पास, ये भी सुभाष के लिए हम यूज कर रहे हैं तो ये भी सर्वनाम है। उसके पास एक सुंदर बस्ता है, उसे, ये भी सर्वनाम के सुभाष के लिए हम यूज कर रहे हैं तो ये भी सर्वनाम होगा। उसे घूमना फिरना भी पसंद है। वह हमारे साथ खेला भी करता है, ये भी हम सुभाष के लिए यूज कर रहे हैं, तो वह हमारे साथ भी खेला करता है, इसमें वह भी सर्वनाम है। तथा हमारी पढ़ाई में भी मदद करता है, हमारी भी सर्वनाम है। तो इस पूरे पैराग्राफ में कौन-कौन से शब्द सर्वनाम है? वह, उसके, उसे, वह, हमारी, ये सारे शब्द सर्वनाम हैं। क्यों? क्योंकि यह संज्ञा के जगह पे प्रयोग है, किए हैं हमने। इसमें संज्ञा क्या है? सुभाष है, और संज्ञा के जगह पे प्रयोग करने वाले शब्द सर्वनाम है, जैसे वह, उसके, उसे, हमारी, वह। अब हमने ये पूरा समझा सर्वनाम के बारे में कि सर्वनाम किसे कहते हैं, सर्वनाम के कुछ उदाहरण देखे। अब हम सर्वनाम के भेद देखते हैं। सर्वनाम के छह भेद होते हैं। पुरुषवाचक सर्वनाम, अनिश्चयवाचक सर्वनाम, प्रश्नवाचक सर्वनाम, निश्चयवाचक सर्वनाम, निजवाचक सर्वनाम, संबंधवाचक सर्वनाम। अब इनको इंग्लिश में भी मैंने आपके थोड़े आसानी के लिए इंग्लिश में भी लिख दिया है।
पुरुषवाचक सर्वनाम को हम इंग्लिश में Personal pronoun बोलते हैं, क्योंकि हम सर्वनाम को ही प्रोनाउन बोलते हैं। सर्वनाम को हम इंग्लिश में प्रोनाउन बोलते हैं, ठीक है। तो पुरुषवाचक सर्वनाम को हम Personal pronoun कहते हैं, अनिश्चयवाचक सर्वनाम को हम Indefinite pronoun कहते हैं, प्रश्नवाचक सर्वनाम को हम Interrogative Pronoun कहते हैं, निश्चयवाचक सर्वनाम को हम Demonstrative pronoun कहते हैं, निजवाचक सर्वनाम को हम Reflexive Pronoun कहते हैं, संबंधवाचक सर्वनाम को हम Relative Pronoun कहते हैं। ये सर्वनाम के छह भेद हैं जिसमें कि सर्वनाम डिवाइडेड है। अब हम हर एक भेद के बारे में डिटेल में अपनी नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। तब तक हमें सपोर्ट करते रहिए, हमारी वीडियो लाइक करते रहिए, कमेंट करते रहिए। Thank you.